दोस्तों, आजकल डीजे के बिजनेस में कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ते जा रहा है और हर मार्केट में हर जगह बहुत सारे डीजे वाले मौजूद हैं और वे बुकिंग लेते हैं और पैसे कमाते हैं। तो ऐसे में अगर आप भी डीजे का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आपको कंपटीशन करना पड़ेगा, उनसे बेहतर बनना पड़ेगा। तो अगर आप शुरू कर रहे हैं तो आप अच्छा खासा पैसा लगाकर अच्छा डीजे सिस्टम लाइए, अच्छा क्वालिटी होना चाहिए, अच्छा साउंड होना चाहिए, तभी आपको बुकिंग मिलेगी, नहीं तो आपको बुकिंग नहीं मिलेगी, आपका बिजनेस बर्बाद हो जाएगा, आपको बुकिंग मिलना जो है कम होगा या फिर नहीं मिलेगी, और मिलेगी भी तो बहुत कम मिलेगी। इससे आप जो है नुकसान में जा सकते हैं और सारा आपका लगाया पैसा डूब सकता है। तो ऐसे में जो है सिस्टम लाएँ तो अच्छे क्वालिटी का लाएँ, अच्छे कंपनी का लाएँ, बेस अच्छा होना चाहिए और बाकी सबसे अलग होना चाहिए, दिखने में सुंदर होना चाहिए, तभी जो है आपका डीजे चलेगा, आपको ज़्यादा बुकिंग मिलेगा, नहीं तो आपको जो है बुकिंग नहीं मिलेगा। दोस्तों, जब भी आप डीजे का बिजनेस शुरू करें, जब भी आप सिस्टम खरीदें, उससे पहले आप मार्केट में देख लें, आपके इलाके में देख लें कि यह बिजनेस को कौन कौन से लोग कर रहे हैं, यानी कि कितने सारे ऐसे लोग हैं जो कि डीजे का सिस्टम रखते हैं और इससे कितना पैसा चार्ज करते हैं, यानी कि वहाँ भाव क्या चल रहा है और करने वाले कितने हैं इस बिजनेस को, इसी हिसाब से ही शुरू करें। नहीं तो अगर आपको लगता है कि वहाँ जो है रेट कम मिलता है, ज़्यादा मुनाफा नहीं है और जो है बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ गया है, तो ऐसे में ना ही शुरू करें तो बेहतर है। यानी कि शुरू करने से पहले आपको पूरे मार्केट को समझना पड़ेगा कि कितने सारे लोग कर रहे हैं, मार्केट में रेट क्या चल रहा है, तमाम जानकारियों को पहले एकत्र कर लें, इसके बाद इसे शुरू करने के बारे में सोचें तो आप नुकसान से बच सकते हैं। दोस्तों, इस बिजनेस को जब भी शुरू करें तो लोन लेकर शुरू ना ही करें तो बेहतर है, नहीं तो आप फंस सकते हैं। हो सकता है आपने लोन लेकर शुरू किया हो और आपको जो है ज़्यादा बुकिंग न मिले, आप ज़्यादा पैसा ना कमाएं, तो आप जो है ब्याज नहीं भर पाएंगे, इंटरेस्ट नहीं भर पाएंगे, तो ऐसे में जो है आपको नुकसान हो जाएगा। तो कभी भी कर्ज लेकर इसे शुरू करने के बारे में ना सोचें, कर्ज लेना हानिकारक हो सकता है बिजनेस में, तो ऐसे इस चीज़ का ध्यान रखें। दोस्तों, डीजे के बिजनेस में उन लोगों को बुकिंग ज़्यादा मिलती है जो लोग ज़्यादा प्रसिद्ध होते हैं, जिनका ज़्यादा लगाव होता है लोगों से, यानी कि समाज में जिनका ज़्यादा इज्जत होता है, जिन लोगों को ज़्यादा लोग जानते हैं, उनको जो है ज़्यादा बुकिंग मिलती है। तो ऐसे में आप जो है अच्छा व्यवहार बनाइए, लोगों के नज़र में रहिए और अच्छे से जो है आपका जो है पर्सनालिटी मेंटेन करके रखिए, लोग आपको जाने पहचाने और आपका इज्जत करें। और साथ ही साथ दोस्तों, आपका जो है रेट सही होना चाहिए और डीजे का साउंड का क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, तो ऐसे में आपको ज़्यादा बुकिंग मिलेगी। रेट सही रखें, ऐसा नहीं है कि आप जो है जो है महंगा डीजे का सिस्टम ले लाए हैं और रेट भी बहुत ज़्यादा रख दिए हैं। ऐसा गलती ना करें कि बहुत ज़्यादा आपने रेट रख लिया हो और उस मार्केट में जो है रेट ही ना चल रहा हो। तो ऐसे में मार्केट के हिसाब से रेट रखिए, बहुत ज़्यादा रेट मत रख दीजिए या फिर बहुत कम भी रेट मत रख दीजिए। अगर बहुत कम भी रखेंगे तो आपका जो है लोग समझेंगे कि ख़राब डीजे सिस्टम है, और जो है ज़्यादा रेट रख लेंगे तो आपको बुकिंग ही नहीं मिलेगी। तो ऐसे में आप देख लीजिए कि वहाँ का रेट क्या चल रहा है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। दोस्तों, अपने डीजे का नाम बहुत ही अच्छा रखें, आप अपने नाम से भी डीजे का नाम रख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका नाम राहुल है तो आप राहुल डीजे साउंड रख सकते हैं। इस प्रकार से जो है अपना नाम रख लीजिए डीजे का तो बेहतर रहेगा, इससे लोग आपको जानेंगे, इससे ज़्यादा आपको बुकिंग मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, आप अपने टाइम के और अपने बात के पक्के बने। ऐसा नहीं है कि आपको आठ बजे बुलाया गया है तो आप दस बजे जाएंगे। अगर आपको आठ बजे बुलाया गया है तो आप आठ बजे वहाँ पर पहुँच जाइए, तभी जो है आपका जो है लोग इज्जत करेंगे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा बुकिंग मिलेगी। तो ऐसी गलती ना कीजिए, जो है कस्टमर की बात को जो है मानिए, उनको समझिए। दोस्तों, डीजे का बिजनेस शुरू करने से पहले यहाँ पर आपको अनुभव होना जरूरी है, यहाँ पर जो है आपको बंदों की भी जरूरत पड़ने वाली है, लेबर की भी जरूरत पड़ने वाली है, तभी जो है डीजे सिस्टम को लोड करना होता है पिकअप पे और उन्हें ले जाना होता है। और एक जो है बजाने वाला चाहिए या फिर आप खुद भी ऑपरेटर बन सकते हैं, यानी कि यहाँ पर एक ऑपरेटर की भी ज़रूरत होती है। और जो है बहुत सारी चीज़ों को मेंटेन करना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों कई बार लड़ाइयाँ भी हो जाती है जो है गाना बजाने को लेकर, शादी जो है ब्याह होते हैं वहाँ पर, तो कई सारी परेशानियाँ होती है, आपको मेंटेन करने आना चाहिए, आपको सहनशील बनना पड़ेगा और जो है आपको सब्र रखना पड़ेगा, तभी आप बिजनेस में आगे बढ़ सकते हैं। और कभी कभी क्या है बुकिंग कम हो जाता है, शादी ब्याह का सीजन नहीं रहता तो उस समय बुकिंग जो है कम मिलने लगता है, तो ऐसे में भी जो है कई बार नुकसान हो जाता है। और दोस्तों डीजे के बिजनेस में एक और बात बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों कि कई बार डीजे का जो है सिस्टम खराब होता है तो उनको बनवाने में जो है ज़्यादा पैसा लग जाता है, तो ऐसे में इनका भी आपको व्यवस्था करके रखना पड़ेगा। अगर आपके पास पैसा कम है तो इन बातों का ध्यान रख लीजिए, इसके बाद शुरू कीजिए, क्योंकि जब सिस्टम जलता है तो उनको बनवाने में पैसा लग जाता है और कर्ज लेकर तो ना ही शुरू करें तो बेहतर है दोस्तों। और आपको जो है इस जो है बिजनेस में जो है पैसा निकालने में कुछ समय लग जाता है, जैसे कि मान लीजिए आपको कम से कम तीन से चार लाख रुपए तो जो है छोटे छोटे सामान भी होते हैं, सब कुछ लेने में आपको लग जाएगा, तो ऐसे में तीन से चार लाख रुपए आपको पूरा सिस्टम खरीदने में, एक बेहतर सिस्टम खरीदने में तो लग ही जाएगा। ऐसे बहुत सारे इलाके हैं दोस्तों जहां पर डीजे के बिजनेस में इतना कंपटीशन बढ़ गया है कि वहाँ रेट बहुत ज़्यादा डाउन होते जा रहा है और जो है महंगाई बढ़ते जा रही है, तो ऐसे में इस बिजनेस में कभी कभी नुकसान भी उठाना पड़ जाता है दोस्तों। तो अपने मार्केट को समझ लीजिए, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। दोस्तों डीजे के बिजनेस को शुरू करने में यहाँ पर आपको लाइसेंस की भी जरूरत पड़ने वाली है। अगर आप लाइसेंस ले लेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और साथ ही साथ दोस्तों आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन करवा लेना चाहिए, आपको जीएसटी नंबर लेना ले लेना चाहिए ताकि आपको कोई भी बाद में दिक्कत ना हो। अब आप जो है बिल दे सकें, पक्की बिल दे सकें, इससे आपको जो है आसानी होती है बाद में। और दोस्तों साथ ही साथ आपको एक बड़े कमरे की ज़रूरत होगी जहां पर जो है आप सारा सिस्टम रख सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आपको एक पिकअप की ज़रूरत होगी, यानी कि आपको एक चार चक्के की ज़रूरत होगी जहां से आप जो है साउंड सिस्टम को ढोकर ले जा सकें। तो ऐसे में आप जो है पिकअप ले सकते हैं, ये बेस्ट रहता है, जगह काफ़ी होती है पिकअप में, तो वहाँ पर आपको जो है आसानी होती है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको एक ऑपरेटर की भी ज़रूरत पड़ेगी या फिर आप ऑपरेटर खुद बन सकते हैं। और दोस्तों आपको जब भी डीजे सिस्टम आपको बुकिंग मिलेगी इसकी, तो आपको जो है दो तीन बंदे की ज़रूरत होगी जो है सिस्टम को लोड करने के लिए। तो ऐसे में बंदों की भी व्यवस्था करनी पड़ेगी, आपको लोगों से जान पहचान बनाना पड़ेगा। दोस्तों आप इस बिजनेस को घर से भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों घर में कम जगह होती है और साउंड सिस्टम को रखने में जो है काफ़ी जगह की जरूरत होती है। तो ऐसे में आपको बाद में अपना जो है कमरा बनवाना पड़ेगा, तो इसके लिए भी आपको जगह की भी व्यवस्था करनी पड़ेगी ताकि आप जो है बाद में अलग जो है एक कमरा बनवा सके स्पेशल रखने के लिए। नहीं तो आप शुरू में इसे घर से भी शुरुआत कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका घर छोटा है दोस्तों तो आपको दिक्कत हो सकता है घर में रहने में। तो ऐसे में जो है दोस्तों इसको भी रख रखाव के लिए जगह होना यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। दोस्तों आजकल हर बिजनेस में कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, तो अंत में मैं यही कहूँगा कि आपको कुछ अलग बेहतर करना पड़ेगा। अच्छे से अच्छे साउंड का क्वालिटी होना चाहिए, अच्छे से अच्छे जो है साउंड का क्वालिटी रखिए, अच्छे से अच्छे मिक्सर मशीन रखिए और साथ ही साथ जो है थोड़ा लाइटिंग बत्ती जो वगैरह को बेहतर करते रहिए, हर कुछ नया कीजिए। अगर कोई कंपटीशन में आपका बेहतर बन रहा है तो उससे आपको आगे निकलना होगा, आपको कुछ बेहतर करना होगा, अलग करना होगा, तभी जो है आपका बिजनेस आगे बढ़ेगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे दोस्तों। तो अलग करिए, बेहतर करिए, तभी आपका बिजनेस चलेगा।
और दोस्तों आपके इलाके को पहले देख लीजिए, इसके बाद इसे शुरू करने के बारे में सोचिए। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दिल से, और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।